आठ अक्टोंबर 1936 में इनकी मृत्यु हुवी थी और ये क्या है? वो पत्रियनी ये थार्त जीवन का आग्रही भी था मत्वाला पत्रिका के ये एक संपादक रहे समकालिन कविता, जो समकालिन कविता है प्रणाम मैरी हानायस अति उत्तम विध्याश्रम की हिंदी प्रवक्ता मेरे सकेंसेम के भी कौम के जितने भी विध्यारती है आज मैं आपको पत्रकारिता के अंतरगत जो हिंदी के प्रमुक पत्रकार है उनके बारे में जानकारी दूँगी हिंदी के प्रमुक पत्रकारों में निराला जी भी एक है पहले मैं इनी के बारे में बता देती हूँ आपको निराला जी, पंडित सुरिकांत्रिपाटी निराला इनका पूरा नाम है तो इनकी पित्रु भूमी उत्तर प्रदेश लेकिन जन्म बंगाल के महिशादल स्टेट में सन 1898 इस्वी में हुआ था आप बंगाली और संस्कृत के अच्छे गुन्याता थे सन 1961 इस्वी में आपका दिहान थो इनकी जो पित्रु भूमी थी वो था उत्तर प्रदेश इनका लेकिन इनका जन्म बंगाल के महिशादल में सन 1892 इस्वी में हुआ था इनको संस्कृत और बंगाली जो भाशा है ये दोनों अच्छी तरहां से इन दोनों भाशाओं में अपना क्या हैं अपना अधिकार रखते थे इनका जो दिहांत हुआ इनका दिहांत 1961 में 1961 में इनका दिहांत हुआ था तो हिंदी में उच्छ कोटी के वेंग विनोत के साथ प्रखर रास्टर भक्ति को प्रदीब करने वाला मतवाला पत्र कलकत्ता से निराला जी के संपादक्त्व में 13 आगस्ट 1923 में मुन्ची नव जादिक लाल शिव पूजन सहाय और महादेव प्रसाथ सेट के प्रयतनों से निकला हिंदी के जो उच्छ कोटी के वेंग जो है वेंग विनोत के साथ जो प्रखर रास्टर भक्ति के प्रदीब को उजवल करने वाले निराला जी ने क्या है मतवाला पत्रिका के ये एक संपादक रहे मतवाला पत्रिका जो है इसके संपादक रहे ये कलकत्ते में ये पत्र निकलता था ये जो पत्र है वो 13 आगस्ट 1923 में 13 आगस्ट 1923 में मुंशी नव, जादिक लाल, शिप पूजन्स, सहाय और महदेव प्रसाथ सेट के प्रयतनों से ये पत्र कलकत्ता में निकलता था इसके जो संपादक थे वो निराला जी थे, सूर्यकान त्रिपाटी निराला जी थे इस पत्रिका में कड़ी सी कड़ी बात को विनोत की शेली में कहा जाता था जितनी भी गंभीर हो या कठिन से कठिन जो भी बाते हैं वो क्या है बहुत विनोद के साथ उस पत्रिका में छापा जाता था ऐसा मत्वाला पत्रिका जिसके संपादग सूरीकांगत्रिपाटी निराला जी थे तो इस पत्र की प्रकुर्ति पूर्ण स्वच्छंद और स्वातंत्र थी वो पत्र इथार्त जीवन का आग रही था और इस घोरक धंदे का खुलंखुला विरोध करता था युग चेतना के प्रती यह सदेव सचेत रहता था मतवाला की साहितिक दुरुस्टी प्रगतिशील थी जो यह पत्र का है जो यह पत्र था वो क्या है स्वाचंद पूर्ण यहनी स्वाचंद और स्वातंत्र था स्वातंत्रता से यहनी इसमें लिखा जाता था और यह क्या है वो पत्र यहनी यह थार्त जीवन का आग रही भी था यह जो पत्र है जो भी गलत होता था उसका खुलम खुला खुलासा इस पत्र में होता था युक्चेतना के प्रती ये सदेव सचेत रहता था जो मतवाला पत्र है इसमें जो भी गलत होता था उसका क्या है उसके प्रती यह जो भी गलत होता था उसका जो भी गलत हुआ करता था उसका खुलासा कहे होता था सिर्फ सत्य ही इस पत्रका में छापा जाता था तो और या और क्या है मत वाला पत्रका जो साहितिक दुरुस्टी से प्रगतिशील था यह जो कुसंस्कृुती है जो भी कुसंस्कृुती है रूडियों और अंधविश्वासों पर बड़ा ही तेज वेंग करता था उस जमाने में जो अंधविश्वास था जो कुसंस्कूरुती थी और कुसव्यता थी, कुसंस्कूरुती थी रूडियां थी इस सारों के बारे में वेंग के साथ वेंग करते हुए ही समाज को नई दिशा दिखाने का एक प्रगती के पत पर ले जाने का जो भी प्रयास इसमत वाला पत्रिका के द्वारा हुआ करता था जिसके संपादक निराला जीते निराला के साथ हर्योध चतुरसेन शास्त्री प्रेमघन प्रसाद उग्र और शिव पूजन सहाए जैसे यही समर्थ साहित्यकारों को तेजो दीब बनाने में पत्र ही आ विस्मरणिया भूमिका थी यहां पर निराला के साथ यहां पर सुरीकान त्रिपाटिक निराला जी के साथ हर्योद, चतुरसेन, शास्त्री, प्रेमघन और क्या है प्रसाद इस सब जो साहित्य कार थे इनको भी क्या है यह भी जो है तेज दीब बनाने में पत्र ही आस्मरणिया क्या है? जो यह मत्वाला पत्र है यह क्या है? यह पत्र जो है तेजो दीब बनाने में इन सारे लोगों को तेजो दीब बनाने में यह एक आस्मरणिया जिसे भूला ही नहीं जा सकता ऐसा एक भूमी का यही आस्मरणिया एक पत्र बन गया था इनी इन सब लोगों को ते जो दीब बनाने का एक आस्मरणिया इनी पत्र बना था, मत्वाला जो पत्र है आस्मरणिया बनाने वाला ये मत्वाला पत्र था इन सबको समाज के सामने, इस संसार के सामने ते जो दीब बनाने वाला ये पत्र था अब हम जानेंगे मुणशी प्रेमचन्द मुणशी प्रेमचन्द जो उपन्यास सामराट के नाम से जाने जाते है और इन्होंने बहुत सारी कहानिया उपन्यास जो रचा था यह एक अच्छे पत्रकार भी थे तो इनका जो जन्म हुआ इनका जो जन्म 31 जुलाई अथारा सो असी में हुआ था और इनकी मृत्यो आट अक्टोंबर 1936 में हुई थे आट अक्टोंबर 1936 में इनकी मृत्यों हुई था हिंदी और उर्दू के महानतम भारतिया लेखकों में से एक है ये अपनी लेखनी उर्दू और हिंदी भाषा में चलाया करते थे। जब ये उर्दू में लिखाया करते थे तब इनका नाम नवाब ब्राय रखा गया था। बाद में इनका नाम मुणशी प्रेमचन जी पढ़ा। फिर मूल नाम धन्पत्राय श्रिवास्तव प्रेमचन को नवाब ब्राय और मुणशी प्रेमचन के नाम से भी जाना जाता है। इनका जो नाम था प्रेमचन जी का नाम इनका नाम था धन्पत्राय श्रिवास्तव प्रेमचन धन्पत्राय श्रिवास्तव प्रेमचन। लेकिन जब इन्होंने उर्दु में अपनी लिखनी चलाई उस वक्त नवाब्रा इनका नाम पड़ा फिर क्या है इनका नाम मुंशी प्रेमचन के नाम से आज पूरा संसार इनको जानता है उपन्यास के शेत्र में उनके योगदान को देखकर बंगाल के विख्यात उपन्यासकार कहें शरत्चंद्र चट उपाध्याय ने उन्हें उपन्यास सामराट कहकर संभोधित किया था इनके उपन्यासों को देखकर उन्हें उपन्यास के शेत्रों में जो इन्होंने योगदान दिया है इसको देखकर बंगाल के जो विख्यात उपन्यासकार थे जिनका नाम शरत्चंद्र शरत्चंद्र चट उपाध्याय था इन्होंने इनका नाम जो है उपन्यास सामराट के नाम से इनका नाम क्या है? मुन्शी प्रेमचन जी का नाम उपन्यास सामराट इन्होंने ही इनको रखा था प्रेमचन ने हिंदी कहानी और उपन्यास की एक ऐसी परंपरा का विकास किया जिसने पूरी सदी के साहिति का मार्गदर्शन किया ये जो मुशी प्रेमचन जी थे वे क्या हिंदी कहानी और उपन्यास इस प्रकार लिखा कि इसका यहनी हिंदी का विकास भी इसके साथ साथ हुआ साथ ही साथ क्या है पूरी सदी के लिए साहित्य का एक मार्ग दर्शन भी यह जो इनके उपद्यास और कहानी बने वे एक समवेदन शिल लेखक सचेत नागरिक कुशल वक्ता तथा सुधी संपादक थे यह एक समवेदन शिल लेखक ही नहीं एक अच्छे उपण्यास कार ही नहीं बलके एक अच्छे वक्ता भी थे अच्छे भाशन देने वाले वह एक वक्ता भी थे साथ ही साथ एक अच्छे पत्रकार भी थे बिस्वी शती के पूरवार्थ में जब हिंदी में तक्नीकी सुविदाओं का भाव था उनका योगदान अतूलनिया है इनि जब बीस्वी शती में इनि बीस्वी शताब्दी में के पूरवर्द में जब तकनीकी जो आधुनिक काल को तकनीकी काल कहा जाता है ऐसा तकनीकी के इनि सुविधाओं में अभाव था तब भी इनके योगदान जो है महत्वपूर नहीं रहे प्रेमचन के बाद जिन लोगों ने साहिति को सामाजिक सरोकार और प्रगतिशील मूल्यों के साथ आगे बढ़ाने का काम किया उनमें यश्पाल से लेकर मुक्ती भोत तक शामिल है प्रेमचंद जी के बाद जो साहिति को समाज को यही साहिति को सामाजिक सरोकार प्रदान किया यही सरोकार और प्रगतिशील मुल्यों के साथ आगे बढ़ाने का जो काम किया था उसमें यश्पाल से लेकर मुक्ती भोत तक शामिल है कथाकार प्रेमचंद एक पत्रकार के रूप में विख्यात थे इन्होंने 1925 और 29 इस्वी में माधूरी लक्नो मासिक पत्रिका में मुख्य संपादक के रूप में अपना योगदान दिया जो कथाकार प्रेमचंद जी है उपन्यास सामराट प्रेमचंद जी ने कहें यहां पर प्रेमचंद जी एक अच्छे पत्रकार भी रहे इन्होंने कहें अच्छे पत्रकार होकर यहीं ख्याती भी इन्होंने प्राप्त की अच्छे पत्रकार की ख्याती भी इन्होंने प्राप्त की इन्होंने कहें 1925 और 29 से लेकर 1929 तक जो माधूरी पत्र यहीं जो माधूरी पत्र वो जो लक्नों से निकलता था इसके ये संपादक रहे और संपादक रहकर इस पत्रिका में बहुत सारे योगदान इन्होंने दिये हैं फिर 1930 में इन्होंने हंसमासिक पत्रिका का प्रकाशन तथा 1936 में इसके संपादक बने 1932 में जागरण पार्शिक और मर्यादा पत्रिका का भी काम संभाला प्रेमचन ने हिंदी पत्रकारिता को नए नए प्रयोगों द्वारा नया रूप दिया फिर 1930 में इन्होंने क्या है हन्स पत्रिका जो मासिक पत्रिका थी मासिक महिने में एक बार निकलने वाली जो मासिक पत्रिका थी इसका प्रकाशन किया तथा इसके बाद 1936 में क्या है इसके संपादक बने पहले इन्होंने 1930 में हंस जो मासिक पत्रिका थी उसका प्रकाशन तथा 1936 में इनके संपादक बने जो ये पत्रिका है इसके संपादक बने पिर 1932 में जागरण जो पत्र आता था, जो 15 दिन में एक बार निकलता था, पाशिक, पाशिक पत्र का थी, वो क्या है, उस पत्र को ये निकालने लगे, इसके बाद मर्यादा पत्र का भी काम संभाला, जो मर्यादा नाम की पत्र आता था, उसका भी इन्होंने काम संभाला, प्रयोग द्वारा क्या है नया रूप प्रदान किया था ने प्रयोग द्वारा एक नया रूप भी इनोंने प्रदान किया था फिर हंस बहुत दिनों तक कथा साहिति का ही प्रमुक पत्र था जो हंस पत्रिका थी वो साहिति की कथा सुनाने वाली साहिति के बारे में ही ज्यादा तर उसमें लिखा जाता था तो इसके साथ एक इतिहास लगा है जो हंस्पत्र है इसके साथ एक इतिहास भी लगा हुआ है यहाँ इतिहास साहितिक आंदोलन था यह जो इतिहास है वो साहितिक आंदोलन था इसके साथ जो इतिहास लगा है वो है साहितिक आंदोलन इस आंदोलन की उतेजना देने वाले साहिति को हंस ने प्रस्तूत किया प्रगतिवादी साहिति के उन्नयन में हंस की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका रही है प्रगतिवादी साहिति है इसको आगे इनी इस साहिति को आगे लेज़े इसका विकास करने में जो हंस पत्रिका है उसका बहुत बड़ा ही योगदान है हिंदी के जो और एक प्रमुक पत्रिकार है वो है आगने इनका जन्म जो है 7 मार्च 1911 में हुआ इनका जन्म 7 मार्च 1911 में हुआ उत्तर प्रदेश के देवरिया जिला के गाजिया गाउं में इनका जन्म हुआ था जो उत्तर प्रदेश है उसके जो गाजिया गाउं में इनका जो है जन्म हुआ था इनके पिता का नाम हीरानंद शास्त्री था इनकी प्रारहंबिक जो शिक्षा वो इनके पिता के देखरेक में ही हुई और घर पर ही हुई और इनकी जो शिक्षा है घर पर ही इनके पिता की देखरेक के अंतरगत ही हुई और ये सांस्कृत, फार्सी, अंग्रेजी और बांगला भाषा वा साहित के अध्यायन के साथ हुई ये जो घर पर इनकी जो पढ़ाई चल रही थी इसमें ये सांस्क्रित भाशा और क्या है बंगाली भाशा, फार्सी भाशा और अंग्रेजी भाशा भी वहीं पर सीखा करते थे साथी साथ, साहिति के अध्यायन के साथ भी इनकी पढ़ाई हुआ करती थे सन 1925 में पंजाब से एंटरंस की परिक्षा पास की इन्होंने 1925 में पंजाब में एंटरंस की पढ़ाई जो है उन्होंने उत्तिरण की इसके बाद मदरास क्रिस्चन कॉलेज में दाकिला हुआ इसके बाद क्या है इनका जो दाकिला अनी और भी पढ़ाई के लिए जो इनका दाकिला क्रिस्चन कॉलेज में जो की मदरास में है यहां पर इनका दाकिला होता है अडिमिशन होता है वहां से विग्ञान में इंटर की पढ़ाई पूरी कर 1937 में वे B.S.C. करने के बाद लाहूर के फरमान कॉलेज के छात्र बने पंजब में जब इनोंने दाकिला लिया इसके बाद क्या है इनोंने क्या है विग्णान में इंटर की जो पढ़ाई पूरी करके इंटर की पढ़ाई पूरी की इसके बाद 1937 में 1927 में ये B.S.E. की पढ़ाई पूरी करने के लिए लाहुर के फरमान कॉलिज کے छात्र बन गया है लाहुर के फरमान कॉलिज के ये क्या है छात्र बन जाते हैं B.A.C. पूरी करने के लिए फिर 1929 में B.A.C. करने के बाद यम्ये में इन्होंने अंग्रेजी विशे लिया पर कांतिकारी गती विधियों में حिस्सा लेने के कारण पढ़ाई पूरी ना हो सकी इन्होंने 1929 में B.S.E. पूरा करने के बाद अंग्रेजी विशय में यम्मे करने के लिए इन्होंने दाकिला लिया लेकिन कांतिकारी आंदोलन में भाग लेने के कारण क्या है इनकी पड़ाई जो है वो पूरी ना हो सकी फिर कवी कथाकार समिक्षक निभंदकार के रूप में विख्यात अगने जी ने 1936 से अनेक पत्रों का संपादन किया जिसमें प्रमुखें सैनिक ये जो है ये एक अच्छे कथाकार थे समिक्षक थे फिर निभंदकार के रूप में ये विख्यात निभंदकार में विख्यात अगने जी ने 1936 में अनेक पत्रों का संपादन किया बहुँ सारे पत्रों का ये संपादक बने फिर जिसमें प्रमुखें इनी उनमें से प्रमुखें सैनिक विशाल भारत कलकत्ता बिजली जो पटना में ये पत्रिका छपती थी पत्रिका इलहाबाद और यांट यनि अंग्रेजी दिल्ली यांट जो अंग्रेजी पत्रिका थी जो दिल्ली में छपती थी वाच अंग्रेजी पत्रिका थी जो दिल्ली में छपती थी ये क्या है ये सारे जो प्रमुक पत्र है उनके नाम थे जो कि ये इसके संपादक रहे हैं फिर 1964 में दिन्मान का संगटन किया और 1970 तक संपादन किया टाइमस आफ इंडिया का प्रकाशन का दिन्मान समय सत्ता और समस्य परिपूर्ण था 1964 में इन्होंने संगटन कार्य इन्ही संगटन इन्ही दिन्मान का संगटन किया इसके बाद 1970 तक ये संपादक रहे है जो संपादन किया इन्ही 1970 तक इन्होंने इसका संपादन किया फिर क्या है Times of India का प्रकाशन, Times of India जो पत्र है इसका प्रकाशन दिन्मान यही समय सत्ता और क्या है समस से परिपूर्ण था, यह पत्र जो है एक साश शक्त और क्या है सम्रुद्ध और किसी के पक्ष में नहीं था, निश्पक्ष एक पत्र के रूप में सम्रुद्धी इसने पाई थी। फिर सन उन्निसो बहत्तर तेहत्तर में अंग्रेजी में यवरी मेंस का संगठन और संपादन किया। उन्निसो तेहत्तर में इन्होंने नया पत्रिका का संपादन संभाला। फिर 1972-1973 में अंग्रेजी में यवरी मेंस का संघतन और संपादन किया फिर 1973 में इन्होंने नया पत्रिका का संपादन भी संभाला नया पत्रिका का संफादन भी इन्होंने संभाला विख्यात साहितिकार होने के साथ साथ एक प्रसित पत्रकार के रूप में इन्होंने आगनिया जी का नाम आता है यह एक ख्याती प्राप्त साहितिकार के साथ साथ एक अच्छे पत्रकार यानि जो एक प्रसित पत्रकार के जो प्रसित पत्रकार है उनमें से आग्निया जी का भी एक नाम है आग्निया जी ने हिंदी साहितिकी विभिन विधाओं का आंदोलन पत्रकाओं के माध्यम से ही चलाया प्रयोग वाद नई कविता से लेकर समकालीन कविता आदी का सोच विचार इन्होंने पत्रकाओं के माध्यम से ही किया आगनिय जी जो हिंदी साहिति की विभिन विधाओं का आंदुलन किया यही आंदुलन जो किया वो पत्रिकाओं के माध्यम से ही चलाया था साथी साथ प्रयोगवाद नई कविता है प्रयोगवाद यही प्रयोगवाद और नई कविताओं से लेकर लेकर समकालिन कविता जो समकालिन कविता है आदी के विचार इन्होंने अपनी पत्रिकाओं के द्वारा ही इन्होंने किया है आज मैंने आपको कुछ हिंदी के प्रमुग जो पत्रकार है उन में से क्या है निराला जी प्रेमचन जी और क्या है आगनिया जी के बारे में जानकारी दी है और भी कुछ पत्रकार है जिनके बारे में जानकारी मैं अगली क्लास में आपको दूंगी धन्यवाद